My dear friends, today we see what's happening on the news. प्यारे दोस्तों, आज हम देखते हैं कि खबरों में क्या बताया जा रहा है। हम देखते हैं कि बहुत से हिस्त्रीयों और लड़कियों की सुरक्षा पर प्रभाव पड़ा है। Because of violent crimes, their safety is being stripped away from them. अपरादों के कारण उनसे सुरक्षा को छीन लिया गया है। उनका सम्मान उनसे छीन लिया गया है। वो शर्मिंदगी से भर गई हैं, चोट से भरी हैं और वे तूट चुकी हैं। आप दर्शिकों में इसे भी हो सकता है आपनी जिन्दगी में इसमें से जा रहे होंगे शायद बुरा वैवार हुआ होगा शायद आज आप तूट चुकी होंगी बाइबल कहती है बजन सहीता नो नो में यहोव आप इसे हुऊं के लिए उचा गड ठहरेगा संकट के समय के लिए भी उचा गड ठहरेगा आज के वल वही हमारी तसली है आज वो आपके जखमों को बांदेगा और आपको चंगाई देगा आपकी शर्मिंदगी को दूर करेगा सारे तूटे पन को आपके सारे दुखों को वो आपको तसली देगा दूसरा कुरंथियों एक चार में हम देखते हैं वो हमें सारे कलेशों में शांती देता है ता कि हम उने शांती दे जो कलेशों में पड़े हैं वो हमें सारे कलेशों में शांती देता है तोड़ आज वो आपको इतनी जादा तसली देगा अपने प्यारी बाहों में वो आपको भर लेगा और आपको चंगाई देगा हाँ मेरे दोस्तों आज हो सकता है बहुत से माता पिता इसे देख रहे होंगे जो अपने बच्चों की सुरक्षा के लिए चिंते त्रहते हैं और चायद आपका बच्चा दूसरी जगह में पढ़ाई कर रहा है विदेश में या दूसरी जगह में आप उनकी सुरक्षा के बारे में चिंता कर रहे होंगे हमेशा उनके बारे में सोचते हैं और उनकी चिंता करते हैं आज से परमेश्वर उनके आसपास ढाल की जैसे होगा बहुत से स्त्रियां हैं जो सड़क पर चलने से भी डरती हैं काम पर जाने से भी और अपने रोज के कामों में भी परमेश्वर आपकी रक्षा करेगा जैसे भजन सहीता 121 के 7 और 8 कहता है यहवा सारी विपत्ती से तेरी रक्षा करेगा वो तेरे प्राण की रक्षा करेगा यहवा तेरे आने जाने में तेरी रक्षा अब से लेकर सदा तक करता रहेगा आईए आज उस सुरक्षा पर विश्वास करें जो परमेश्वर आपको देता है and let us pray and receive this from our Lord आईए प्रातना करें और उसे प्रभू से ले ले let us receive His healing आईए उसकी चंगाई को ले ले His protection उसकी सुरक्षा को and His guidance और उसके मार्गदर्शन को Lord, today you are close to all those who are broken प्रभू आज तू उन सारे तूटे हुए लोगों के करीब है all those who are suffering shame वो सब लोग जो शर्मिंदगी में हैं all those who are hurt and burdened वो सब जो चोट खाए और दबे हुए लोग हैं Lord, today fill them with your comfort प्रभू आज इने अपनी शांती से भर दे fill them with your love अपने प्रेम से इने भर दे and heal all their wounds, Lord इनके सारे जखमों से ने चंगाई दे प्रभू इने अपने प्रेम से धाप ले and be a strong hold in the times of their trouble और इनके संकट के समें इनका द्रिरगर बन जा comfort them so that they may be a comfort to all those who are hurting तो इने तसली दे ताकि ये दूसरे चोट खाए लोगों को तसली दे सके Lord, I pray for protection of all the women and all the girls thought, that you will guide them and protect them and have your shield around them as they go and as they come जैसे ये जाती हैं आती हैं तु इनकी सुरक्षा की ढाल बन जा प्रभू सुरक्षा कर, let no harm touch them, इने कोई हानी ना चुने पाए let no evil eye touch them, कोई बुरी नजरे इने चुने ना पाएं प्रभू change all the hearts of the evil ones, दुष्छ लोगों के हृदे को तु बदल दे प्रभू who are plotting against them, जो इनके विरुद योजना बनाते हैं, जो इने धंकाते हैं and या फिर जो, who may be scheming against them Lord, इनके विरुद में युक्तियां बनाते हैं प्रभू I pray that no work of the wicked people will touch your children, प्रात ना करती हूं कि तेरे बच्चों को कोई दुष्छ के काम ना छुने पाएं I pray that you will cover them with your blood Lord, प्रात ना करती हूं तु इन्हे अपने लहू से धाप ले and that your name will be marked on their forehead, तेरा नाम इनके माथे पर लिखा जाए प्रभू and that your children will be safe, ताकि तेरी संतान सुरक्षित रहने पाए Lord I pray for all those who are hurting today that you will give them complete healing प्रात ना करती हूं जो लोग चोट खाए हुए हैं प्रभू ने तु चंगाई दे and a brand new life, और एक नया जीवन दे change the tides of this nation, देश की पर स्थितियों को दु बदल दे प्रभू and let your protection be upon all the women in this nation, और इस देश की सारे इस्तरियों पर तेरी सुरक्षा हमेशा बनी रहे we pray in the name of Jesus, आमें, आमें, God bless you, प्रभू आशिश्टे